दोस्तों हमारी दुनिया लाको जानवरों और जिव जन्तूओं से भरा पड़ा है जिसमें अलग-अलग तरह के कई छोटे बड़े प्राणी पाए जाते हैं ऐसे ही दोस्तों आज की इस एपिसोड में हम बात करेंगे दुनिया के साथ सबसे बड़े और लंबे जानवरों के बारे में जो सायद आपको नहीं पता तो चलिए शुरू करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त रोहित और आप देख रहे हैं यूनिवर्स एडवेंचर शुरुआत करते हैं पहले नमबर से पहले नमबर पर है ग्रीन अनाकोंडा यू तो दोस्तों एक से बढ़कर एक भयंकर अनाकोंडास और सापो को देखा गया है लेकिन अगर बात की जाए दुनिया के सबसे बड़े साथ की तो वह है साउथ अपरिका में मिला 25 फुट लंबा ग्रीन अनाकोंडा जो 25 फिट ल रखा गया है दूसरे नमबर पर है टॉलेस डॉग ग्रेट डेन नसलका या जेउस नामक डॉग दुनिया के सबसे लंबे डॉगों में से एक है जो 44 इंच लंबा और अपने आपको साड़े साथ फिट तक स्ट्रेच कर सकता है अपने इस अव विश्वसनी लंबाई के लि तीसरे नमबर पर है बिगेस रैबिट डॉरियस नामका यह रैबिट दुनिया के सबसे बड़े खरगोसों में से एक है जो 4 फिट 4 इंच की लंबाई के साथ गीनिस बूक आफ वर्ड रिकॉर्ड में सिर्ष पर बरकरार है लेकिन आने वाले समय में इसके अपने बेटे ज जेब से इस मुकाबले में सामना करना पड़ सकता है जेब 4 फिट कुछ इंच लंबा है चौते नमबर पर है बिगेस्ट एलिगेटर 15 फिट 9 इंच लंबे इस भारी भरकम घडियाल का सिकार किया था अलबामा के स्ट्रोक फैमिली के 5 सदस्यों ने 458 किलो इस अमेरिकी बार करने में इन 5 सदस्यों को 5 घंटे से भी ज्यादा समय लगे थे माना जाता है कि यह घडियाल 24-28 साल पुराना है इसके आशेस आज भी अमेरिका के मॉंटको मेरी जूज मैन वाइड लाइफ लर्निंग म्यूजियम में देखे जा सकते हैं पांचवे नमबर पर है लार जाती के क्रैब 30 से 70 साल तक जीते हैं छटवे नमबर पर है वर्ड डॉलिस्ट काव डैनियल नाम की यह गाये दुनिया के सबसे बड़े गायों में से एक है जो 6 फिट 4 इंच लंबी है अपने इस अविस्वसनी लंबाई के लिए इसका नाम गिनिस बुक आफ वर्ड रिक जाती है लेकिन बात करें दुनिया के सबसे बड़े ब्लू वेल की तो एक रिपोर्ट के मताबित दुनिया का सबसे बड़ा ब्लू वेल 98 फिट लंबा और 173 टन वजनी था लेकिन समुंदर में इससे भी बड़े ब्लू वेल देखे जाने के दावे किये गये हैं या आने वाले दिनों में हमें इससे बड़ा ब्लू वेल देखने को मिले दोस्तों समुंदर इतना विशाल है कि उसमें से किसी एक प्रजाती के सबसे बड़े जीव को ढून पाला लगबग नामुमकिन है आशा करता हो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो वाले वीडियो को बिना रुके देख सकें फिर मिलूगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार